जहन नमस्कार दोस्तों मैं विरार चोदरी श्राइद करता हूँ आपके अपने यूटूब चैनल कमांड ओकेड़ में दोस्तों आज का वीडियो इस्पेसली बहुत इंपोर्टेंट वीडियो आप सभी के लिए जो भी तैयारी कर रहे हैं ससी जीडि की या जिन्होंने पेपर क्वालिफाई कर लिया है या जो अभी फिजिकल क्वालिफाई कर लिए चुके हैं या जिनका टार्गेट ससी जीडि दोजार तेबिस है उनके लिए तो बहुत important है, आपको पूरा का पूरा वीडियो देखना है, क्योंकि इस वीडियो में आपको बताऊंगा, कि SSEGD में आपका medical test कैसे होता है, क्या चीज़ें allow होती है, क्या चीज़ें allow नहीं होती है, कहां पर problem होती है, और कहां पर problem नहीं होती है, बहुत सारी जो में, सभी में नहीं, कुछ चीज़ें समान भी होती है, इसलिए आपको ये वीडियो पूरा देखना है, बहुत ध्यान से देखना, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे, तो आपको like करना है, share करना है, क्योंकि यही आपका support हो सकता है, अमारे लिए, अब मैं आपको शुरू करता हूँ, सबसे पहले SSGD में क्या-क्या चेक होता है, देखो, SSGD में चेक होता है, आपका, सबसे पहले होता है, eye test, nose test, उसके अलावा, teeth test, यहनि मूँ, jeep भी चेक होती है, द्यान रखना, operation और surgery चेक होती है, tattoo टेस्ट होता है, sweat plump, यहनि हार्थ तलियो में जो पशेना होता है, carry angle चेक होता है, flat foot, nook knee और ear test, कान टेस्ट होता है, dropping, shoulder, chest, six finger, varicose vein चेक होती है, hernia का टेस्ट होता है, private part चेक होता है, skin टेस्ट होता है, burn operation mark चेक होता है, BP टेस्ट होती है, bullet और x-ray urine टेस्ट होता है, अब यह क्या-क्या होता है, इन में कौन-कौन सा allow होत होता है, इसको अब हम detail में जानेंगे, शुरू आत्षे करते हैं, शुरू, सबसे पहले आपको, जब भी medical test देना जाते हैं, तो आपको अपनी body को clean कर लेना पूरा, clean का मतलब, जहां पर जैसे private parts है, या bugles है, जहां पर hair आते हैं, उनको hair को remove कर देना है, ठीकि तरशे से सा होगा, BP आपकी शरीर के अच्छी रहेगी, ठीक है, और blood test भी अच्छा होगा, चलिए सुरू करते हैं, सबसे पहले eye test, सबसे important part है वो eye, eye में एक मुख्य बात आप सभी को पता कि आपकी eyes कि लेवल के होनी चाहिए, आपकी 6 by 6 होनी चाहिए, कितने होनी चाहिए, 6 by 6 आपक medical qualify करने के लिए, अब देखिए, surgery allow है या नहीं, तो मैं आपको बतूँ, laser operation जो होता, eyes का, जिन बचों कि याँ की कमज़र होती है, अगर आप laser operation कराते हैं, तो आप SSCD में पास हो सकते हैं, problem नहीं है, अगर laser operation कराके अगर आप army का medical test हो तो, तो आपको बाहर कर दिया अपना pre-medical कराने आ सकते हो, academy, ठीक है, जो laser operation है, वो SSCD में पास होता, लेकिन army में नहीं होता, अगर आपको नहीं laser operation करा है, तो आप army में medical unfit कर दिया जाओगे, लेकिन SSCD में आप qualify हो सकते हो, चस्मा allow है या नहीं, देखिए, बिना चस्मे की जो आपकी eyes की range है, वो 6 by 6 हो नीचे है, कहने का मतब चस्मा allow नहीं है, अगर आपके चस्मा लगावाया है, तो आप operation करा के, अगर laser operation से आपकी eyes 6 by 6 हो जाती है, तब तो ठीक है, अन्यत आपको medically unfit कर दिया जाएगा, आखे टेडी मेडिया रंत हो दिया, आपको medical में बाहर कर दिया जाएगा, इस condition में, अगर आपके आपके टेडी मेडिया है, तो आपको बाहर कर दिया जाएगा, तो आपको railway की तयारी करने चाहिए, फोर्स की तयारी नहीं करने चाहिए, color vision, सबसे important part, color vision, यह जिस बच्चे के problem होती है, उसको force की तयारी तो करनी ही नहीं चाहिए, फोर्स की तयारी तो करनी ही नहीं चाहिए, क्योंकि color vision एक ऐसा medical point है, एक तो यह जनमजात होता है, दूसरा इसका अभी तो कोई उपाई मिला नहीं है, इसको operation के दुआरा भी ठीक नहीं किया जा सकता है, तीसरा अगर आपके color vision आपको शिदा बाहर कर दिया जाएगा, medical review क मौका भी नहीं दिया जाएगा, इन्हीं मेडिकल का मौका भी नहीं मिलेगा, color vision को check करने के लिए Google में बहुत सारी book मिल जाएगी, या आपको आपी check कर लेते हैं, आपको बताना है कि नीचे, यहां क्या लिखावा है, यहां क्या लिखावा है, यह आपको comment में बताना है, अगर आप इसको बता देते हो तो इसका मतलब क्या समझे, इसका मतलब यह है, कि आपका बिल्कुल ठीक है color मिज़े, लाट तो एक चीज़ और बतातू, SACCD के और आर्मी के भी academy में ने बेश शुरू हो रहे हैं, अगर आप हमारी academy join करना चाहते हैं, तो आप आ सकते हैं, command arcade में कुचा मसिटी राजस्तान में, ठीक है, आई टेस्ट में देखिए, अब important और क्या क्या बते हैं, सबसे important वाइट आपकी है कि six by six आपके eyes होनी चाहिए, color vision आपके नहीं होना चाहिए, निकर दिस्टी जोस्त या दूर दिस्टी जोस्त भी आपको नहीं होना चाहिए ठीक है, समझ के बाद को बाकिया आपको बता दिया, laser operation अलग होता है, स्सेटी में, आर्मी में नहीं होता है, जो चीजे में आपको बताईए, बेटर आइज six by six, ठीक है, ये चार्ट के दुवारा भी बता रहा हूँ, बेटर आइज कौन से है, six by six, तो ये आपकी eyes होनी च इसको बोलते है, स्टेप बस नस त्यान रखना, इस परकार से अगर आपकी नाक इस परकार से है, तो आप फिट है, लेकिन अगर आपकी नाक इस परकार से है, तो आपको अनफिट कर दिया जाएगा, medical point मिलेगा, आप इसका surgery, operation करा के ठीक भी करा सकते हो, ये सी कोई लायल याज बिमारी नहीं है नाक में सबसे important point यह होता है, dns इसको बोलते हैं, ठीक है, दात का test, दात के test में क्या होता है, मैं आपको दात में मुख के रूप से आपके कम से कम 28 दात होने चाहिए, कितने 28 दात आपके सही होने चाहिए, अगर आपको कोई दात उखड़ गया है, य हैं आपके मिलता है तो पॉइंट होता सिर्फ किस टायप का पॉइंट होता मैं आब को बताएं अगर अगर आपके मतलब अठाई से कम दाता है तो आपको बाहर कर दिया जाएगा अगर आपके बहुत जदा डिस्पेलेंस है तो आर्मी में आपको बाहर कर दिया जाएगा लेंगे असा नहीं होगा अगर आपके दांत इदर उदर भी है तो भी आपको एक्षेप्ट कर लिया जा पाईरिया अगर आपके दातों में जैसे इस परकार से पाईरिया टाइप की बीमारी होती है तो इसका आपको इलाज कराना चाहिए क्योंकि यह कोई लाई इलाज नहीं है इसका इलाज संब्व हो है और आपको इसका इलाज कराना चाहिए दातों में गेप हो बहुत सारे बत्रों के दातों में खुब सारा गेप होता है तो मैं आपको होता तो इससे भी कोई प्रोल्म नहीं अगर आपके दातों में गेप है या दाते चोड़ी चोड़ी हो रखे है या बीच में छोटा-छोटा सा इस प्रकार सा गेप है या डिस्बेलेंसर में दोनु najए अगर एक नाथ तक है तो उसको वहीं तक काटम करो तो लुट कोई प्रब्लम नहीं होगी अगर एक-दो तक आपका तूटा वा या इस परकार का है तो लुट को आप भरवा सकते हैं कोई problem नहीं है यह जो आपकी क्यूशन है उनसे रिलेटी कर रहे हैं operation या surgery operation जिसे कई बार बच्छों के जिसे operation का appendix का तो वो अलव है कुछ operation अलव है कुछ नहीं होते हैं चोटा मोटा और भी आपके कई कट लगा आपके टाके लगे में कोई problem नहीं है या कोई बच्पन में हंटी टूट गे ती उसका उसका उसमें operation अभी ठीक है वो तो वो भी अलव हो जाएगी चल जाएगी प्रोब्लम नहीं है ठीक है जैसे अब रीड की हटी में कोई प्रोब तो वो बिलकुल चल जाएगे उसमें कोई संधे नहीं है अगर वो हाथ से उपर भी होंगे तो भी चल जाएगे अगर बाकी यहाँ हाथ से नीचे हैं तो वो टेटू अलव है हतेलियों में पसीन आना, ये एक बीमारी है, अगर आपके हतेलियों में पसीन आता है, तो आपको इसमें मेडिकल में भार कर सकते हैं, मेडिकल पॉइंट भी इसका बनता है, इसका इलाज भी बता देता हूं, आपको क्या करना है, जिनके भी हतेलियों में पेरों में पसीन आ रखना हो ये एक medical problem है इसका इलाज में आपको बता दिया है आपको एड़ वाइज भी कर दिया आप इस बात का पूरा ख्याल रखिए केरी एंगल किसको बोते हैं जैसे अगर में हाथ ऐसे कर रहा हूं और अगर मेरी कौनिया टच हो रही है में हाथ ऐसे कर रहा हूं मेरा हाथ इस परकार से साथे सतरा डिगरी आसपास बाहर है तो इसमें मेरीकल पॉंट मिले गजा है रहूं बाहर बेज हो गए तो जिसमें बच्चे केरी एंगल है वो बाहर हो सकता ध्यानक है जिसके carry angle उसको force के तयार नहीं करना चाहिए carry angle को चेक इस परकार से किया जाता अब अगर मेरी कोन ही आपस में touch होती है यहां पर तो इसका मतलब मेरे carry angle है आप अपना चेक कर सकते हैं और मेरे को बताईगा जरूर ठीक है अगला है carry angle in not allow आप बिल्कुल देखिए यह इस परकार से इसको बोलते है carry angle समझगें यह out जो हाथ होता है चाहिए एक हाथ आउट हो चाहिए दोनों हाथ आउट हो अगर आपके carry angle है तो आपको unfit कर दिया जाएगा ठीक है अगर आपके carry angle की problem है तो SSGD में भी unfit किया जाएगा और army में भी medical unfit किया जाएगा अब आता flat foot देखो अगर आपका पेर ऐसा है flat foot तो इसकी problem है और इसमें बाहर कर दिया जाता है इस परकार से आपका पेर होना चाहिए यह right है normal foot और यह flat foot अगर आपका flat foot है तो आ अंदर की side में यहाँ पर कुछ ज्यादा extra लगा के कपड़ा और उसी जूते का परियोग करने से यहाँ पर कुछ दिन के लिए एक shape आजाता है पर्मानेंटर नहीं रहेगा लेकिन आप medical से अगर 20 से 25 दिन पहले से अगर यह जूता पेहने देर हो गए तो वहाँ पर कुछ से पा जाएगा इस type का और उसकी जिसे आप बस सकते हो medically fit हो सकते हो इस परकार से आपका पेर हो सकता है यह पेर अलाव है यह वाला अलाव नहीं फलेट फूट आपको बताए दिया इसके बारे में हाँ यह फलेट फूट की एक साइज भी जाना इस परकार से आप बोल लगा के भी कर सकते हैं अब आता है नोकनी की problem देखो यह इसको बोलते हैं नोकनी और यह है normal अगर आपके पेर इसको प्रकार से दोनोंag से मिलाएं कि दोनों पेर सामने रहें और फिर आपके अगर गुट्स नहीं होते हैं तो इसका मतलब आप normal अगर आपके कुट्ट्स होते हैं पूरा हो रहे हैं इसका मतलब आप medically unfit हैं कि exactly काम में क्या वता कान में होता है कानMcHart जिसे कई बचों का कान बैसा है उसमेंसे पानी निकलता है उसको चेख कि जाता है कान की साफ सफाई चेकी जाती है कान की पड़े को चेकर दहा अगर आपको dealing हो कुछ हो जाएगा कि सॉल्डर टेस्ट अगर आपके विल्कुल इस परकार से सीधे हैं तो कोई प्रॉलम नहीं होगी लेकिन अगर इस परकार से jadiya日 कईव से दभावा रहता है U dessa वा रहता है और रहता है और अंज अEM का नर्मल रहता है तो अगर आपके इस-प्रकार से तो आप अगर आपको नोर्मल है तो कोई प्रोब्लम नहीं है इसमें कोई संद्य नहीं है क्योंकि अईस्सीजीड के मेडिकल अनुसार आपके हतों में पांच फिंगर हई होने जैय पेरों में भी पांच होने चाहिएक अगर आपके बिल्सक्ति नहीं होगी अगर हमें देखे लिए हैं तो ऊ competition आप इसकी सरज़री पी करा सकते हैं, उसके बाद में भी संबोग हो सकता है, लेकि इस परकार से इस कंडिसन में आपका पियर है, या या अपको वेरिकोशी प्रोडम है तो आपको अलाओ नहीं कि तौसमी क्या जाएगा, हारनियां, अगर एक इस परकार से देखिए हैं जिस प्राइविट पार्स में आपको बता दिया मुख की रूप से जो पीछे की अगर बात करें हो तो आपके बावा सीर या पाइल्स नहीं होनी चाहिए बावा सीर में क्या होता है इसकीनिया तो बाहर होती है या कट लगे वे होते हैं पाइल्स में क्या होता है एक पीछे की होल में एक layer बन जाता white color का अगर वो white color का आपके layer है उसके जिए से आपको खाने पीने में जलन होती है तो आपको डोटर को दिखाने की जूरत है आप कुछ भी ठंडा खाते हो तो भी पीछे जलन हो जाती है गरम खाते हो तो भी पीछे जलन हो जाती है इसका मतलब क्या है इसका मतलब ये है कि आपके पाइल्स की problem है उसके आपको डोटर को दिखाना ही दिखाना है बवाशीर में क्या होता है इस परकार से cut लग जाते है आपके potty की समय bullet आता है या आपके पीछे hip में दर्द रहता है तो वो है बवासी उसको भी आपको डोटर को दिखाना है इलाज कराने के बाद में आप फॉर्स जोईन कर सकते हूँ इस्पेसली लड़कों के वर्सन की साइज बिलकुल बराबर होना चाहिए दो गोलियां बिलकुल बराबर होना चाहिए पेनिस की चमड़ी पीछे जानी चाहिए पेनिस में एक ही खोल लोना चाहिए यह मेन इंपोटेंट है ठीक है इसकीन प्रोब्लम अगर इसकीन पर आपके छोटे मोटे कोई निसान है था ठीक है भी고 पीपी टेस्ट का चाहिए का संयते मोंहाय। इस में किसी परगार के प्रोब्लम नहीं होना चाहिए तभी आप सेजीडी जोईन कर सकते हैं और आहीं दिए में फोता ہے ज्यान रखना है इस पांये स्पार्ण एक स्पार्ण सांँ में तो यह आपका urine भी बिल्कुल clean होना चाहिए एक bullet test आप में अंदर हिमोगलोबीन अच्छा होना चाहिए ज्यादा तर लड़कियों में हिमोगलोबीन की कमी पाय जाती है उसका medical point भी बनता है आपके अंदर मतब urine test बिल्कुल normal होना चाहिए ध्यान रखना urine test के लिए जब भी urine दो तो पहले कुछ urine नीचे गिरने के बाद ही urine देना है ठीक है bullet test भी आपका बिल्कुल हमोगलोबीन बराबर होना चाहिए उसमें WBC की माता सही होनी चाहिए प्लेटलेट बिल्कुल आपकी सही होनी चाहिए मुखे से जिए अगर आपके इनमें से कुछ भी कम है bullet test आप क पर दो आपके पर दो आट